नमस्कार दोस्तों जैसे कॉंसील वैरिंग किया गया है तो एक रूम में आपका क्या-क्या फिटिंग लगा जाता है इसके बारे में जनकर देंगे तो जैसे एक रूम हो गया नॉर्म है डोर का एंट्री होता ही सामने में स्वीच बोर होना चाहिए ठीक है नीचे भी फूट दो आपका 6 एंपिया का शोकेंड एंड स्वीच रहेगा तो वैरिंग पूरा हो गया वैरिंग कैसे किया गया है इसके लिए मैं अल्रेडी वीडियो बना दिया हूँ आप उस वीडियो पर देख सकते है एंडी स्क्रीन में भी मिल जाएगा और आई बटन में भी मिल जाए देख लिए आब जा है दलिजे और कि नीचेमे फूटले में चल्एंफंड यहां से लूप हो कि अधर जहा होगा है ऊसके लिए फीस से लूप जाएगा करें एक की यहां से दुसरा स्वीच बोर्ट लुक रहे और एक इन पूट एकार है आउटपुट यहां से सप्लाई वह ठाई मैं स्वीच बुर्ड में değas लगा हुआ रहेगा इसको कीसी साफ से कानेक्शिन करते हैं नीचे फूट लेंद की सब से करते हैं और और जैसे फेंड बगरा फोल डॉड श्लिंग रोज यह सारा चीज के से कनेक्शन करते हैं चलिए इस बरमी जमते हैं बोड में सबसे क्या करना है सबसे पहले जितना भी हाप है आप लाइट का पॉइंट है ठीक है इसको फिर टेप मार देता हूं अजय और अब यहां डल करते हैं आप क्या करना है जैसे यह पर यह न्यूटल है यारती है और यह डड़ता है ठीक है तो नीचे में भी फूटलंग के लिए एक न्यूटल चाहिए तो इसने ख़ुआ को यहां इसमें जुड़ना इसको पहले में जुड़ करके जोरूरी है ठ आप इसको यहां पर जोड़ना है तो आपका निच्छ तक नीटल चला गया है जब भी जुड़िएगा इस तरह का ठीक है पी जोइन कीज़ेगा इसमें प्रपार तरीका से प्लेयर लागा के टाइट कर दीज़ेगा ठीक है यह धार रखिएगा और यहां पर प्रेप मारना होगा बाख़ा जरूरी है ठीक है तो यह भी ऑफिए आपको यह अपका इंपूट एक आउट को तो इसको एक शाथ में टेप मार देता हूं आप यहां पर यहांप Efendimiz का पीसितिमाल N् करें किया सब्सक्राइब्स ट तो के आअ यह सब्सक्राइब एब हें उलट तो इसको भी पुराबर नें कट लेता हूँ ज्यादा पढूर इस्में भी मार देता हूं ठीकि accessible तो यह आपका स्विच अन अफ करने के लिए यह सार्किट कर और यह जितना है आप आप इसका स्विच वड़ को फिटिंग करके आता हूं फिटिंग करके ले आने के बाद प्रिया पर कनेक्शन करूंगा ठीक है तो यह जैसे 12 मोडल का प्लेट कबार है यहां पर कालर काया हुआ हो तीक है क्वालीटी तो लग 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 भाट ठीक है और उसक्रूज हो दिया हुआ है और सुच भी इसका है यह सोकेट सूच करा लग को लगत कर दो तो तो सब्धी यह कभार को में रिमूब कर लेता तो जैसे के लिए 25 एंप्यर का स्टेटर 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 लगा हो रहेगा फैन के लिए तो करेंगे नहीं जूरूरत तो इसको अपर रखेगा ठीक है तो इसके लिए जैसे इसका एक स्टेटर और आप आप पर यहां पर में सब्सक्राइब ले रहा हूं आप इसको करना है इसमें यह जो प्लेट कवर का यह टॉप साइब है तो हमारा जो रूम है रूम इधर से एंटरंस आएगा एंटरंस आप तुमिंगो सुच मिलना चाहिए ठीक है यह ध्यां दखना तो स्विच इस तरा से ना बैוש ना बैसे यहां पर स्विच करना है और सिसे होता है इसको नीचे तरफ रखना है इधर जो है लाइन का नेक्से लोड़ का है तो इससाब से में तिक है तो देखें कुछ इस तरह से फिक्स करना है तो फिक्स होगे अब दूसरा को भी लेता हुआ उसी तरीकर से ठीके अब तीसरा को भी लेता हुआ करना दो तो तिष्यान मथंखना है जिसे यहां पर रगूरेटर देना ठीक है रगलेटर यह देधी ते-टीक है यह ठिक सर गया उसके बद यहां पर आपको वह सेलीच लगा सकते है ए अ intim ata 2017 acesso लगा अन्हाटosi लगां टिक है सब्सक्राइब निचे पर मैं इंडिकेटर देता हूं और इंडिकेटर के लिए यह स्वीच दे रहा हूं और दो लाइट के लिए तो एक लाइट हो गया दूसरा लाइट हो गया और उसके बाद सोकेट के लिए यह सुच दे दे रहा हूं ठीक है सोकेट के लिए ठीक है फिर यह सिक्स एंपियर का आपका सोकेट है इसी लगा देना जूरी अब हो गया बारा मडल कम्प्लेट इसमें देखिए दो दो चार दुच्छे सब्सक्राइब हो गया आपका इधर सब्सक्राइब यहां पर लग जाता है ज्यादा सब्सक्राइब हो जाता है इसलिए यहां पर में इंडिकटर में सुच दिया हुआ इसलिए करने है तो करनाओ कि यहां पर करने के लिए करने के हमखा यहां करने सथ यह में होगा ओकए तो-धना करने क्रने यहां कि सब्सक्राइब तो जैसे इस तरह से यहां तक पहुंचाना जुरूरी है तो यहां तक पहुंचाना जुरूरी है तो यहां तक पहुंची आप इसको यहां पर टाइट करती है ठीक है कि और ये दोनों श्कुरू को भी आपको बढूर दो उसके बाड में यह और हैं यह लिए भी टाइट कर दिया ओूर यह प्रोफ़ा है और ये प्रोफा बहुत हम से नगचे लिएक और यह इसमें में झामी डेन То तो फेंका में कनेक्शन कर दिया हो यह लोड़ वैर है ठीक है हब जो है फेंका कनेक्शन होगा और यह इसमें नीडल चाहिए ठीक है नीडल में कनेक्शन होगा तो इसका जो है स्वीच के जो सोकेट के लिए लोड़ वैर है इसका जामफार के बूल चाहिए ठीक है इसमें कन लिया हूं और इसको में कर देता हूं तो पहले स्विच में लोड़ व्यार जो आउट्पूट निकालता है उसमें कानेक्शन किया हूं उसके बाद जो है आपका इसको बहुत है आपका प्रोंट साइड से तरफ दिखाएगा और वेक साइड से बाया तरफ है टीक है तो एल जिसमें लिख्ञा हो रहा है उसमें करना चुरूर यह तो इसको भी मैं कर दिया हूं आप जो है इंडिकेटर का जो निड्ल पॉंट चाहिए ठीक है तो सोगेट क साइड में यह connection होगा तो इसको भी तो निटल है फिर जंपर के भूच में जोड़ देंगे ठीक है हमें साथ यह जो जो इस तरह से कीजिएगा ठीक है जो है यह जो इन इंडिकेटर जो नूडल है यह पहुत ही पतला वेदा है एक्दम पतला ठीक है तो हमारा जो है वान इसक साथ होके नूडल में connection होगा यह fan का है ठीक है तो इसका मैं पूरा वारिंग कम्प्रेट कर दिया हूं switchboard का ठीक है अब फिल में जाके connection करेंगे तो जैसे देखिए हमारा जैसे दरबजा है दरबजा से एंट्री होके पहले दूलाइट है फिर फिर इंडिकेटर के लिए ठीक है उसके बाद connection करेंगे तो अब जितना प्रेले हाफ है हाफ को में sleep कर लेता हूं ठीक है सभी को सभी को में sleep कर लेता हूं अब कर दो जैसे यह चोधा को भूली भी sleep कर लिया और यह पांच बाके बूले इसमें मार्किंग दिया हूँ यह प्रेंग का है यह पहले में मार्किंग करके रखा हूं यह यह लो कलर टेप मरा वा पहले ज़िए ठीक है यह रखिए इसको तोड़ा ज्यादा सिलते है क्यो इसको भी sleep कर दीजिए इसको भी sleep कर दीजिए इसको भी sleep कर दीजिए उसके बाद क्या है नहीं क्या हुआ तो सब्लबन करता हुआ सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब कि कि वसके बाद यह रना है लोड दो उय दुन हो ग therapies किया तो यह क्सिस में या आँभी करने होगा हुआ है तो को को सब्सक्रिक्स करता हूं तो फार लेंगे तो इसी प्रोसेस को कि इस्तेमाल करते हुए जाएंगे ठीक है और उसके बाद नीचे बाला ठीक है यह यहां से आउट गया गया हुआ है इसको भी यहां कानेक्शन करती हाँ यह होगे आपका यहां लूप होके दूसरा सूच बोर में चला गया ठीक है तो सार्किटिस का कनेक्शन हो गया ठीक है फेज बला आप यहां पर न्यूटल के लिए इंडिकेटर में न्यूटल चाहिए ठीक है तो यह केबूल को थोड़ा सा सीलिप करना होगा और एक साथ जो तो जैसे अभी डाल दिया हो नीडल प्रेंट को और यहां कानेक्शन कर दिया हो ठीक है यह नीचे का है तो नीचे तरह पी रखना है ठीक है उसके बार जो है आर्थिंग क्या अर्थिंग के थोड़ा सा यह 0575 है तो एक बार मोड लेता हूं ठीक है मोडने के बाद यहां कर देता हूं ठीक है आर्थिंग में कनेक्शन कर देता हूं भर आप चेक कर लिए ठीक है यहां पर देख लिए स्वीच इस तरह करेंगा यहां पर लाइन लोड अपका ऐसी क्या होगा ठीक है फिर फेस्ट दो दिया हुआ इंपूट आउपूट दूसरा जो सब में किया जो फैन का पॉंट में इंसुलेशन टेप मरके यहां पेले कर लेता हूँ एक अपको इस तरह से नहीं मारना है हमेशा यह देखिए इस तरह से कि इस तरीका से आपको मारना ठीक है यह प्रोसेश इस्तेमाल करना है हुआ ठीक है और यह थोड़ा सा आप प्लेर का प्लेट का जुरुकर थे ठीक है तो प्लेर से नाप्र कर दीजिए अब यहां पर इंचलेशन टैप मारीं यहाँ पर हो गया आप उसके बाद दू स्वीच यहां दीजे और दू स्वीच अपने हां दीजे ठीक है तो में फेले दू स्वीच उपर देता हूं चाहे तो आप आइडेंटिफाय करके दे सकते हैं आपका कानेक्शन की धर होगा आप चार जैसे हैं आप है लाइट के लिए तो यह द गया है है यह मतलब उदर यहां इसको डाल देता है तो इसके बाद दूसरा केबल को इस तरीका से डाल लेकर दीजें ठीक है तब ही केबूल अब का पूरा कानेक्शन हो गया ठीक है अब इसको स्कूर लगा के टाइट करना है तो यह केबूल जेतना है अंदर तरफ बढ़ा दीजिए ठीक है उसके बाद चार स्कूरू मारी एक दो पीन चार ठीक है और इधर भी है अब पर हुआ है हुआ है अब 이번 चीथा हो से दिखाई रहां टीक है याँ पर सफ लेबल के बसा तो स्थ लेबल लागा सकते हैं इससे एक सीधा दिखता है Battle की आपम फ्लेट का थिए को आप जबहाने नींग दिया है और को उसको इसको पफिक्स करना है ठीक है यह प्रोपार होगी ठीक है इस तरह से स्वीच बॉल्ड अपका करनेशन हो ठीक है आप चलिए उसी रूम में एक तरफ आपका होल्डर पीटिंग परना है तो सबसे पहले रावशिप जो है पीवीजी का है इसमें फॉर्मार लिया हों और दो स्कूर जो है इसमें टाइट कर करेंगे पार यहां पर यह जो अप्टेब्ल निकला हुआ है इसमें फॉल्डर पेटिंग तो आप दू मार्किंग कर लिया हूँ दो थीया है इसमें आप ब्राडूल से हल मार लेंगे तो जैसे ब्राडूल से में हलका is में खोल मर लेता हूँ देणैंच तरफ हलका सा और बहान तरफ हलका सा बहुत हुमरी है करने के दूद करने के बाद इसमें कभार लगा देना जूरूरी है अब होल्डर में कभारीश में लगा देता हूं आरसी सोकेट को कर्णेशन करते हैं तो इसके शुपेट को करनेशन करते हैं इसको पारेशन करते हैं तो इसके शुपेट को पारेशन करेंगे। इसको पारेशन करेंगे। इसके शुपेट करते हैं तो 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 इसके श आप इसका इसको देखे टाइक्स देना है ठीक है अब यह जैसी टिक्स हो दिए लेंको पार हाब इसका प्लेट कवर लगा देना है बड़ी यह ओर ठीक है इसका दिचा में तो है आपका दू सोकेट है और दू जू जीचे 6Mb-12 यह डेर्ट साफ है तो केबुल को थोड़ा लेंगा दा है पीसिको इसकी मागा देखे लूग केबुल में कर लिया धो तो सबसेघ में इसको डालता भीए निचे तो सिरीज में कर दा आघ तो इसको दूदाए से इसटिमा खरेंगी तो यहां से फास करेंगे तो जब जोड़े अधिय भीड़े मिद्राइब यहां से यहां से यहां से लुपकर दिया, इसको आपकर दिया है, साँक़ तर्फ तरफ और घेमाँ लागेगा तो यहां पर होल्डर और सिलिंग्रोज लागाने के लिए फूरा लगा दिया हो उन्होंने प्रेस कर रहा है इसको लगाने के लिए तो पूरा लगा दिया है और पूरा रूम्प अभी देख लेते हैं तो में फूटल्मिंप लगाना है तो फूटल रगया जता है इसके बार प्रितम का फूटलेम पाया हुआ है उसको दिखेंगे तो जब भी आपके बुद जूड़ेगा तो कुछ इस तरह से जूड़ेगा ठीके इसे नॉर्मेल जूड़ता है उस्तरा का नहीं जूड़ना है इस तरह से जूड़ेगा प्रोपार प्रोपार तरह करें तरहें इसके वाद़ को उसके बाद को इसमें जूड़ेगा इस में बंदर में तो धिक्कत नहीं है और नोर्मन शुपा मारते हैं उसमें छूड़ा रहता है जो जिनको जनकारी ने ज़ता है जब भी टेप मरीगा तो टाइप यह जिसे मारा हुआ तो यह पर लागाना है तो इसके बाद इसका प्रेट का बंद कर देखें अब यह फिक्स हो गया आप इसका पावर देखे चेक कर लेता हूं तो यह प्रेट कर देखें आप मैं कर दो यह निए तुक है इदा इसो पर देखे हुआ सिते हैं फैंशी सबस्क्राइब। तिक है उधार राइट साइड है बाल्व है बाया अपका लाएगा तिया हो जब लगा तिया है और उसके बाद आता है पूरा आपको देखा दिया है एक विंडो दिया हुआ है सब्सके बाल है और जैसे यहां बीष यहां पर बाद रचेंव हो कोड़ खाता है इस फाले चानेकेशन इसां आएगा खाल गया और यहां यहां पर आपका डिपी मेन स्वुच लगाया गया है डिपी इसका मेन बाहर से आएगा ठीक है यहां से आउट कुटाप का दिनी में जाएगा